कंजर्वेशन ऑफ Probability, प्रायिकता का संरक्षण। तो, अ, कंटिन्यूटी इक्वेशन, अ, मैंने एक टॉपिक करवाया था आपको, प्रायिकता घनत्व, अ, प्रायिकता धारा घनत्व, Probability करंट डेंसिटी। उसका जो एंड में हमें एक इक्वेशन मिली थी वो एक सांतत्य समीकरण के रूप में मिली थी। ये कंटिन्यूटी इक्वेशन हमें मिली थी जहाँ पी था, उस पी को हमें पता है कि ये साई स्टार साई जो कि Probability को रिप्रेजेंट करता है, और ये जो एस था ये था Probability करंट डेंसिटी, अ, प्रायिकता धारा घनत्व। इसके अंदर यहाँ पर कुछ कोफिशिएंट था, I don't remember exactly, और ये था शायद psi star del psi minus psi del psi star, ठीक है, यहाँ पे स्टार था, ऐसे करके कुछ एस का फॉर्मूला आ रहा था, वो आप चेक कर लीजिएगा। तो हमें ये जो इक्वेशन मिली है यहाँ पे, इसमें दोनों साइड, अ, अपन इसको राइट हैंड साइड में लेके जाते हैं तो ये माइनस का टर्म हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद दोनों का वॉल्यूम इंटीग्रल लेते हैं, तो वॉल्यूम इंटीग्रल का मतलब दोनों टर्म को डीवी से मल्टीप्लाई करके और इंटीग्रेशन का साइन लगा देते हैं, तो ये भी आयतन समाकलन और ये भी आयतन समाकलन। उसके बाद applying Gauss divergence theorem on R H S. Gauss divergence theorem क्या कहती है, इंटीग्रेशन कोई भी वेक्टर अगर होता है उसका divergence del dot A divergence होता है, अगर डाइवर्जेंस का आयतन समाकलन लेते हैं तो वो उसके वेक्टर के सरफेस इंटीग्रल के इक्वल होता है। यहाँ पर del dot A D V, जहाँ पर ये वॉल्यूम इंटीग्रल है और ये सरफेस इंटीग्रल है, ठीक है। ये थ्योरम होती है गॉस, अ, डाइवर्जेंस थ्योरम। तो कंपेयर करते हैं तो ये जो लेफ्ट हैंड साइड है वो बिल्कुल इससे मिलता जुलता है, बस एक ही जगह एस रखना है। तो ये पूरा टर्म गॉस डाइवर्जेंस थ्योरम से किसके इक्वल हो जाएगा, एस डॉट डी ए के, जहाँ ये सरफेस इंटीग्रेशन पे है, ठीक है। यहाँ पर अपन, अ, डी ए के एरिया के लिए डी ए का इस्तेमाल कर, कर रहे हैं, डी एस का भी कर सकते हैं, बट उस एस में और इस एस में कंफ्यूजन ना हो इसलिए एरिया के लिए डी ए का इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देखो ये जो P, अ, del P by del T है और यहाँ पर डी वी है, इंटीग्रेशन तो किसके रिस्पेक्ट में हो रहा है, वॉल्यूम के रिस्पेक्ट में, और डिफरेंशिएशन किसके रिस्पेक्ट में हो रहा है, टाइम के रिस्पेक्ट में। जब ये वेरिएबल और ये वेरिएबल एक दूसरे से बिल्कुल इंडिपेंडेंट हो, बिल्कुल स्वतंत्र हो, तो हम इनको इंटीग्रेशन साइन से एक्सचेंज कर सकते हैं, यानी डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन को आपस में अदला बदली कर सकते हैं। पहले डिफरेंशिएशन है तो हम पहले इंटीग्रेशन भी कर सकते हैं, पहले इंटीग्रेशन है तो हम पहले डिफरेंशिएशन भी कर सकते हैं। तो ये जो del by del T sign है ये समाकलन के निशान के अंदर है, लेकिन क्योंकि ये टी और ये वी एक दूसरे पे डिपेंड नहीं कर रहे हैं इसलिए हम इस डेल बाय डेल टी को इंटीग्रेशन से बाहर ले सकते हैं और इंटीग्रेशन के अंदर बचे हुए टर्म को रख सकते हैं। ध्यान रखना, लेकिन अगर ये टी होता और यहाँ पर भी टी होता तो हम ये नहीं कर सकते थे, ओके। फिर जैसे लिखा हुआ है पहले वैसे ही सॉल्व करना पड़ता। Okay, minus is equals to S dot D आ जाएगा हमारे पास। Taking enclosing surface at infinity, इसका ये मतलब है कि सपोज यहाँ पर जो डीवी वॉल्यूम एलिमेंट हमें दिया हुआ है वो इतना छोटा है, ठीक है, ये हमारा वॉल्यूम एलिमेंट है पूरा, जिसके अंदर मान लीजिए कोई पार्टिकल है या उसका वेव फंक्शन जो भी है पार्टिकल अंदर है इस वॉल्यूम के, ठीक है।
इसको एनक्लोज एनक्लोज मतलब इसको परिबद्ध करने वाला क्षेत्रफल। तो सपोज़ इसको एनक्लोज करने के लिए बाहर से अपन ये क्लोज सरफेस ले लेते हैं, ठीक है? ये मैंने सरफेस ले लिया तो इस सरफेस के अंदर ये वॉल्यूम पूरी तरह से समा चुका है, ठीक है? अब ये सरफेस इतना लो, अब इसको साइज़ थोड़ा सा और बढ़ा देते हैं तो भी इस वॉल्यूम को, ये वॉल्यूम पूरी तरह से इस सरफेस के अंदर आ चुका है, एनक्लोज हो चुका है। इस सरफेस को थोड़ा और बड़ा ले लो तो भी ये वॉल्यूम जो है वो इस वॉल्यूम एलिमेंट पूरी तरह से इस सरफेस के अंदर आ चुका है। तो हमारी जितनी इच्छा हो हम उतना बड़ा सरफेस ले सकते हैं, क्योंकि हमारी कंडीशन सिर्फ इतनी है कि ये वाला आयतन इस सरफेस के अंदर होना चाहिए, ठीक है? ध्यान रखना ये सरफेस जो है वो इस पूरे आयतन को पूरी तरह से परिबद्ध करना चाहिए, एनक्लोज करना चाहिए, बंद करना चाहिए। तो अगर हम ये सरफेस इन्फिनिटी पे ले जाते हैं, इन्फिनिटी पे ले जाएँगे तो यहाँ पर इंटीग्रेशन जो लगा हुआ है, ध्यान रखना ये आयतन समाकलन है, तो केवल ये आयतन की जो लिमिट है, जहाँ तक आयतन फैला हुआ है वहीं तक लगेगा, और क्योंकि ये सरफेस इंटीग्रेशन है तो ये सरफेस पे लगेगा, ठीक है, ये सरफेस पे लगेगा। अगर सरफेस इन्फिनिटी पे ले जाते हैं तो उस कंडीशन में S dot D A zero हो जाएगा। क्यों? क्योंकि साई इन्फिनिटी पे ज़ीरो है, और जब हम इस सरफेस को इन्फिनिटी पे ले जाते हैं तो इन्फिनिटी पे एस का मान चेक करना पड़ेगा। यहाँ पे ये इंटीग्रेशन देखो, लिमिट इन्फिनिटी लेने का मतलब है कि जो यहाँ पर ये जो टर्म अपन ले रहे हैं इसकी वैल्यू इन्फिनिटी पे क्या होती है और इसकी वैल्यू इन्फिनिटी पे क्या होगी, हम जानते हैं एस के अंदर यहाँ कोई कोफिशिएंट था, उसके बाद psi star del psi minus psi del psi star, check कर लेना आप, इनका ऑर्डर सेम यही है क्या। तो इन्फिनिटी पे मैंने आपसे कहा कि इन्फिनिटी पे वेव फंक्शन हमेशा ज़ीरो होता है, ये उसका एक क्वालिटी होती है, कैरेक्टरिस्टिक होती है, विशेषता होती है। तो साई स्टार भी ज़ीरो हो जाएगा और साई भी ज़ीरो हो जाएगा इन्फिनिटी पे, तो एस भी क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। तो उस कंडीशन में ये इंटीग्रेशन हमारे पास ज़ीरो आ जाएगा। तो इन्फिनिटी पे साई ज़ीरो होने की वजह से आर एच एस पूरा हो जाएगा ज़ीरो, तो इसका मतलब ये टर्म भी क्या हो जाएगा ज़ीरो, और ये आ जाएगा ज़ीरो। हमें पता है कि कोई भी फंक्शन का अगर पहला अवकलन ज़ीरो होता है तो उस कंडीशन में देखो ये सॉरी यहाँ पर ये वैल्यू है, ये del by del T zero है, यानी ये जो टर्म है वो क्या हो जाएगा कांस्टेंट, क्योंकि किसी भी कांस्टेंट का अवकलन क्या होता है ज़ीरो होता है। तो ये वैल्यू हो जाएगी हमारे पास कांस्टेंट। और हम जानते हैं पी क्या होता है, साई स्टार साई या फिर mod of psi psi star, तो ये टी चीज़ जो है वो हो जाएगी कांस्टेंट। और ये किसको रिप्रेजेंट करती है, Probability को। और Probability का कांस्टेंट होना मतलब Probability का संरक्षित होना, प्रायिकता का संरक्षित होना। और अपने पास हेडिंग क्या है, कंजर्वेशन ऑफ Probability. तो हम ये कह सकते हैं कि प्रायिकता हमेशा संरक्षित रहती है, इससे हमने ये प्रूव कर दिया।